अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर फाइव जिसका नाम है Technology-Based Children Literature. सो कौन है जिसे नहीं पता कि इस ज़माने में हम सबके हाथ में मोबाइल्स हैं और वही मोबाइल्स और टेक्नोलॉजी, चाहे वो आईपैड्स की फॉर्म में है, चाहे वो टैबलेट्स की फॉर्म में है, आ, वो बच्चों के हाथ में भी मौजूद हैं। अब हमारे पास जो भी गैजेट्स हैं टेक्नोलॉजी के, वो बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे किसी ज़माने में लोगों के पास किताबें या अखबारात हुआ करते थे या कोई और प्रिंट फॉर्म हुआ करती थी जो हम अपने साथ साथ लिए फिरते थे। तो टेक्नोलॉजी तो कोई नई चीज़ अब रही नहीं और कोई ऐसा घर मौजूद नहीं है जहाँ टेक्नोलॉजी मौजूद ना ही ना हो। तो ये कैसे हो सकता है कि बच्चों की किताबें हों, उनकी पोएम्स हों और लिटरेचर हो जिसके अंदर टेक्नोलॉजी ना हो। तो इस यूनिट के अंदर जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये करने जा रहे हैं कि हमारे पास टेक्नोलॉजी इन्फ्यूज़्ड किस किस्म का लिटरेचर बच्चों का अवेलेबल है, आ, जिसके बारे में हमें पता होना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हम टीचर्स हैं और आपको ये भी पता होगा कि अब तो अर्ली ईयर्स में और आपके प्री स्कूल के अलावा एलिमेंट्री और आपके हाई सेकेंडरी स्कूल में टेक्नोलॉजी की इन्फ्यूजन जो है ये एक मैंडेटरी पार्ट बन गया है। ऐसा है कि अगर आप टेक्नोलॉजी के मामले में इलिटरेट हैं तो आप ओवरऑल इलिटरेट हैं। It is very difficult to access any information अगर आपको टेक्नोलॉजिकल रिसोर्सेज का नहीं पता या ये नहीं पता कि उन्हें इस्तेमाल कैसे करना है। तो हमारे पास डेफिनेटली बहुत सी बुक्स मौजूद हैं जो ई बुक्स हैं और बच्चों की किताबें हैं, वो कैसी हैं, उनके फ़ीचर्स क्या हैं, उन्हें कैसे इस्तेमाल किया जाता है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि उन्होंने कैसे तमाम का तमाम हमारा बुक रीडिंग का और लिटरेचर से और कहानियों से जो हमारा पोएम्स के साथ ताल्लुकात हैं और जिसके थ्रू हम एक इंटरेक्शन बनाते हैं, जिसमें दो लोग आपस में रीडिंग करते हैं, उनकी एक सोशल इमोशनल रिलेशनशिप बनता है, उसे कैसे चेंज कर दिया है अच्छी या बुरे तरीके से, उसको क्या इन्हांस किया है या उसको डैमेज कर दिया है, ये हमें पढ़ने की ज़रूरत है क्योंकि हम टेक्नोलॉजी से किसी भी हाल में छुटकारा फ़िलहाल हासिल नहीं कर सकते। तो इस चैप्टर के अंदर हम टेक्नोलॉजी को देखेंगे कि लिटरेचर और बच्चों की बुक्स और गेम्स में टेक्नोलॉजी क्या है, क्या चीज़ें हमारे लिए अवेलेबल हैं, किनको हमें समझना बहुत ज़रूरी है as a teacher, as a parent. So पहला जो यूनिट है वो हमारा है इलेक्ट्रॉनिक्स ई बुक्स के ऊपर। हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक ई बुक्स होती क्या हैं, आ, उनके अंदर किस किस्म के फ़ीचर्स होते हैं और ये जो फ़ीचर्स होते हैं आ, उससे बच्चों को क्या फ़ायदा होता है और किस किस्म के फ़वाइद वो लिटरेसी से रिलेटेड हासिल कर सकते हैं और क्या कौन से नुकसान आते हैं जो हमें साथ साथ उठाने पड़ते हैं, या हमें रिसर्च इसके बारे में क्या बताती है। आ, इसी यूनिट के अंदर जो अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है children literature in the technological based instruction. जब टीचर्स के पास टैबलेट्स आ जाती हैं, आईपैड्स आ जाते हैं या उनके पास ई बुक्स होती हैं या उनके पास जो भी हमारे टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जितने भी गैजेट्स हैं या मेथड और स्ट्रैटेजीज़ हैं, वो उनको इंस्ट्रक्शन में कैसे बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे बेहतरीन फ़ायदा ले सकते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है using electronic books to improve emergent literacy skills.
बच्चे हैं हमारे पास, जैसे कि आपको पता है ये कोर्स ही ज़ीरो से लेकर आठ साल तक के बच्चों के लिए बनाया गया है और ये अर्ली एज के बच्चे हैं। इनकी क्लासेस के अंदर जब हम टेक्नोलॉजी लेके आते हैं तो हमारा मेन फोकस जब लिटरेचर को हम इंट्रोड्यूस कराते हैं तो वो इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स ही हैं। वो क्या हैं? रीडिंग है, राइटिंग है, स्पीकिंग है, लिसनिंग है और कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स हैं। चाहे वो उर्दू की हों, चाहे अंग्रेज़ी की हों, चाहे पंजाबी, सिंधी, पश्तो, जिस ज़बान की भी हों, जो उनसी भी ज़बान आप पढ़ा रहे हैं या आपकी इलाकाई ज़बान है। अब टेक्नोलॉजी इन लिटरेसी स्किल्स को बच्चों में डेवलप करने में कैसे मदद कर सकती है और इस किस्म की किताबें कैसे उन्हें हेल्प आउट करती हैं, इसके बारे में रिसर्च क्या बताती है, आ, क्या मदद करती हैं या नहीं करती, आ, किस हद तक करती हैं, क्या उसके कोई नुकसानात भी होते हैं, इनको हम इसमें इन डिटेल जाके स्टडी करेंगे। इसका लास्ट टॉपिक है, उसको हम कहते हैं multi modal explanation and illustrations, और इसमें हम ये देखेंगे कि किस तरीके से डिफरेंट रिसर्च स्टडीज़ के अंदर टीचर्स जो हैं वो डिफरेंट फीचर्स इस्तेमाल कर रहे हैं टेक्नोलॉजी के, कंप्यूटर के, असाइनमेंट्स की फॉर्म में, प्रेजेंटेशन की फॉर्म में, और स्टूडेंट्स जो हैं कैसे अपने प्रोजेक्ट्स में डिफरेंट किस्म के टेक्नोलॉजिकल जो इनोवेशंस हैं उसको इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ इसकी वोकेबलरी सीखते हैं, इसकी स्किल्स सीखते हैं, बल्कि हायर लेवल लर्निंग प्रोसेस तक जा सकते हैं। तो ये है हमारा यूनिट नंबर फाइव और अब हम इसको शुरू करेंगे।